हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, मेरे ये छोटे छोटे प्लास्टिक के पॉट हैं, आप देख सकते हैं इनमें काफ़ी अच्छे फूल खिले हुए हैं। इसमें लगे हैं कैलेंडुला। ये एक पॉट में मैंने एक ही प्लांट लगाया हुआ है और आप देख सकते हैं उसमें कितने सारे फ्लावर खिले हुए हैं और कितनी सारी flower बर्ड आई हुई हैं। ये दूसरा प्लांट मैंने कोल्ड ड्रिंक की बॉटल को कट करके उसमें ग्रो किया हुआ है। इसमें भी काफ़ी अच्छे फ्लावर और खूब सारी flower बर्ड आई हुई है। तो ऐसे ही छोटे से पॉट पे काफ़ी अच्छे फ्लावर और काफ़ी सारी flower बर्ड आती है। अगर आप इसमें हर 10 से 12 दिन में लिक्विड Fertilizer डालें तो। ये प्लांट मेरे काफ़ी हेल्दी हैं और इनमें अभी काफ़ी flower बर्ड आई हुई हैं। छोटे पॉट पे ज़्यादा फूल लाने के लिए मैं इनमें 10 से 12 दिन में सरसों की खली का लिक्विड बना के डालती हूँ, जिससे इसमें बहुत ही अच्छे फूल आते हैं। सरसों की खली के लिक्विड से प्लांट में काफ़ी अच्छे फूल आते हैं। अगर आपके प्लांट में flower बर्ड नहीं बन रही है तो आप सरसों की खली का लिक्विड डाल सकते हैं, इससे काफ़ी जल्दी flower बर्ड बनने लगती है। सरसों की खली का लिक्विड बनाने के लिए आप सरसों की दो मुट्ठी सरसों की खली को एक लीटर पानी में भिगो के रख दें और तीन से चार दिन बाद उसे उसके दस गुने पानी में डाइल्यूट करके अपने पौधों पर डालें। जो लिक्विड आप बनाएँगे वो बिल्कुल पतला होना चाहिए, ज़्यादा गाढ़ा होगा तो उससे हमारे प्लांट जल सकते हैं। सरसों की खली का लिक्विड डालने से प्लांट्स में काफ़ी जल्दी फ्लावर आते हैं और उनकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी रहती है। जब आपके flowering plant में से फ्लावर ना आए तो आप सरसों की खली का लिक्विड बना के ज़रूर ट्राई करें, इससे आपके प्लांट में काफ़ी अच्छे फूल आएँगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.